हाई दोस्तों मैं आपका दोस्त आपके अपने यूटूब मेकेनिक चैनल में आपका स्वगत करता हूं दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारा जो कड़ा पिनियन उसके पिटिंग के बारे में पैसे कड़ा बिनियन तीन तरीके से को 215 ता आए एक तरीका यहीं जो मैंने इसमें अभी खोला एक टाइर उसके खौल खोल और इसको बार निकाला है थेकली बार निकाल के बार निकाल कर इसका पिनियन बार निकाल कर भीर इसका कड़ा विशेज प्रोब्लम नी थी थया थ्यांद चल रहा था इस लिए हमने को बेरिंग एज चेक करने के लिए खोल रहा था इसकी टूत टूट यह टोल की टी एकसिटेंड में इस वचछे से हमने को ख़ोल के चेक किया है कि कहीं इसमें कोई है शब से बिला में एये बेरिंग लगा लेना है ये जो बेरिंग लगें में 2212 वाले बी GUY कि तो सब्सक्र्वाइस χutda लगालाना है कि पाद में इसका ये कळा रखेंगे कि कि हम इसका ये कडा रख देना इस तरीके से तडिके से हमें हलकता है से इसको लगा लेना यह अराम से लग चाता है अलगाई वह में गुमा के अंदर लगा देदा यह जैसा कि आप ने भी देखा यह बिलकुल ही अराम से लगाए इसमें कोई जोड जबरस्ती नहीं करना है उसके बाद हम इसमें इसकी बुल पिनियन उसको लगाएंगे अńsk야 उसके बाद हम इसकी यह बुल पिनियन फिट कर लेना को इस तरीके से तो कि अभी यह एकसल टूप वेना सब खुले में तो यह बहुत एजी तरीके से लगे जाता है इसको में इसको घुमा के इस तरीके से अंदर बीठा लेना है उसके बाद हम इसे हमें इसकी बाद्स बात्ती 123 के जो कौन इसको लगा लेना है fighters इसको बिठा लिए इसके बाद हम यह इसका लगाएंगे और अभी आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें एक बार चेक करेंगे किसमें पिले कितनी रहती है इसका केंच है इसमें इस जगे एक सील आती है और एक इसकी रिंग है और इसकी सीमे है तो अभी इसमें हमें सीमें चेंज करने की कुछ भी जुरूत नहीं है क्योंकि हमने इसमें कड़ा पिनियन नया नहीं डाला है और सीमें भी चेंज है यह नए मोडल में अलग है और पु और कसके हम इसको चेक करेंगे वैसे हमें इसमें एक बर इसको यूँ टॉच करके चेक कर लेना है तो अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल पिले नहीं है वैसे इसमें पिले होगी अलकी फुल की इसमें जो हाथ से इसमें जब अपने इसको इस तरीके से लेते हैं तो इसमें पिले नहीं नजर आती है पर इसमें अलकी सी पिले है जो इसमें अरे नमीच यह आप देख सकते हैं इसमें हलकी सी पामुली सी पिले हैं शाहिद आपको वीडियो में नजर आ जाएगी यह हलकी स त्विले ये ये इतनी सिसमें ये तिले रहना चाहिए क्योंकि इसमें ये फिले रहना ज़रूर ह Ps तो इसमें बढ़ जाएगी क्योंकि अभी हमारा ahead कर दो चला वह नहीं यह ये काज और एक सो तो त्रीज गंटे चलावा है इसलिए इसमें थोड़ी पिले कम है इस तरीके से इसमें आज से पिले नहीं है जब हम इसमें टामी या कुछ चीज लगागी इसको अलका सा हल चल करते हैं तो इसमें पिले रेना चील किसी पैसे जब कभी मैं नईया कड़ापडिय डालूंगा जब आपको एक-एक जानकारी देदूँगा फिलाल तो हम इसको अभी हमने पेंट मंगाया है इसमें पेंट लगा के और आपको चेक कराएंगे कि कमपनी किस तरीके से इसको चेक करके देती है एक हमें इसमें फिट करते टाइम यह भी धियान रखना होता है कि जो हमारे त करते हैं यह wreckage कि दोष्तों कड़ीयं कर उपिनियन हमें लगाने एक कि टाइम टीन चीजों का में इसका ध्यान रखना लए सबसे महत्पुन चीज तो हमें जब भी हम इसके कड़ा पिनियन डालें तो ओरिजिनल ही डालें क्योंकि ओरिजिनल जो कड़ा पिनियन आते हैं उसमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती फिटिंग में और वो लॉंग लाइब रहते हैं अच्छे सरुष देते हैं दोसरी बा कड़ें यह बीच में आना चीए ताकि जो हमारा कड़ा पिने ने वह लंबी सरुष देगा उसके लिए मैं इसमें द्यान देना है आप देख सकते हैं अभी जो कंपनी ने इसमें फिटिंग किया है तो इसके अभी जो दात है यह अलके से बाहर निकले में दाते हैं और यह आए कड़ा पिनिन इसमें फिट करेंगे तो सबसे प了 हम इसको खुठ से रहन को फिट करना है कर सके बाद पिन्य लगाना है वो कभी मैं crop अदेंका जोब करूंगा या लाएद का वीडियोड दालोंगा उसमें आपको और जानकरी दे दुगा है इन चीजों का में ध्यान रखना है एक तो यह होगी एक हां में करेण डालना है दूसरी बात ये ना तो फिरी रहना चीए और नहीं ज्याधा इरना चीह है तो इस तरीका से हमें इसको खुमा के चेक कर लेना झांहें यह ज्वादा और पिरी नो चीए वैसे कमपनी जब इसको पता कर दिए तो उनके पास नाब तोèces पकरती uma केजों तो हमारा खुम यह गूमना चाहिए वैसे हमारे हिसाब से यह हलका सा में ताइड मैसूस हो रहा है पर कंपनी का मेरेंजमेंट है इसलिए हम इसको छेड़ेंगे नहीं और अगर अगर हमें लगेगा कि यह ज्यादा टाइट है तो हम इसमें इस साइट एक सिम डाल देंगे तो थोड़ा एजिली फिरी हो जाएगा हमारे बेरिंग है यह भी आइल ग्रिस नहीं है इनमें यह वैसे लगे में तो उसकी वज़े से भी है टाइट है तो एक बार पिले हम इसमें फोईल केंज से थोड़ा डाल लेंगे उसके बाद हम इसको गूमा के चेक करेंगे फिरी अगर इसमें इस्तिती एसी ही रहती है तो हम सिम लगा देंगे इसमें ताकि यह थोड़ा फिरी घुमें झाल के तो अब्ये जब हमने इसमें आइल लगाया तो आप देख सकते हैं यह घूम रहा है तो हम इसमिन ढालके इसी को रहने देंगे क्योंकि हमने बैरिणों को वीची लगाए थे इसलिए थोड़ा जाम था तो जैसे हमने इसमें आइल डाला तो यह बिलकुल नखना है कि अब हम इसको कि यहां पर इसमें पेंट लगाएंगे पेंट लगाएंगे देखेंगे जो हमारे जो दाते किस जगे पकड़ कर रहे हैं तो हमें इसमें चार जगें पेंट लगा लेना है जगें दूरी बनाके चार जगें इसमें पेंट लगा लेंगे पेंट पैंट लगा लेना है फिर हम इसको गुमा लिए आपने देखा होगा जब आपनेश्क है अब दोस्तों हमने चार जगे पेंट कर लिया है अब आप वह बिल्कुल के काम कर रहा है और हमारी जो कमपनी वह इसी तरीके से जब नया कड़ा बनाती है तो एक बार वह उसको वही चेक करके देती है इसलिए जब वह इसका नएक बिनेंट डालते हैं तो उसमें पिनेंद में और कड़े में दोनों में कच्छा पेंट लगावा होता तौह हम इसको एक बार गुमा को चख करेंगे हैं तो इस परीक से में इसको एक या दो राउट को मैं कि इसको के कहले है उससे में धाथ हो जाते हैं कि में के महलोज तोर पे चेक कर लेना चाहिए वेसे अगर आप चाहो तो एक काग़स की मततल्य न्याहша तोड़ा वापस कर तोब हम आपको दिखाएंगे कि हमारे जो बाताइं कि जगे पखड़ कर रहा है पीछे ले ले तो अभी आप देख सकते हैं आप जो बाता है यह जेगे पखड़ कर रहा है यहां से हमारा जो विवेले जो पेंटे ब्वादब चुक्क है तो हमारा दादा पूरा पूरा ही दादा पकड़ कर रहा और यह दीच में से पकड़े यह सहब गलारी तोड़ा पकड़ा हैKY यह लू Health. को दोस्तों आप देख सकते हैं अच्च यहां से यहां तक काम कर रहा वीच में काम रहा है इस बढ्वताब और पर इस तरीका से इसको कर सकते हो यह बहुत ही आसान तरीक आप देख सकते हैं जो दाता है बिल्कुल फूरा टच कर रहा है इससे हमें किलेर पता बढ़ जाती है एक तरीका वह भी होता है कि हमारा जो पेपर आता है उस पेपर को हम उससे भी चेक कर सकते हैं तो इस तरीके से में इसको कड़ा पिणियन को चेक कर लेना चीए दूसरी बात इसमें ये कि अप्सक्राइब को है के तरिवा इसको यह को इतने साफरा इसमें इसको के दिये कि बिछ नेच्ट मुन औरमें करना चींए और इसमें चार चाहिए चेक करना चाहिए इसमेल की से महां मुली सी पिले है यह तरीके से मैं इसको चेक कर लेना है आप देख सकते हैं यह कि यह इतनी सी इसमें पिले होना भी चाहिए ताकि हमारे जुदाते हैं कड़ा पिनियन के एक दूसरे से अड़के नहीं चले तो इतनी सी इसमें पिले होना चीए हमारे पास अभी डाइल बॉर्गेज उपलब्द नहीं है वह भी हम कभी मंगाएंगे तो कभी कड़ा पिनियन फिट करेंगे तो इसमें आपको दिखा दे हम पेंट से करते हैं इसको कंप्लेट तो इस तरी के दामें इसको चेक कर लेना है तो हमारा ये कड़ा पिनियन बिल्कुल ओक्के है और हमने इसमें सीप नहीं डाली है पिले हमें थोड़ा टाइट लग रहा था तो जैसे हमने इनमें वेरेंगों में आई लगाया तो बिल उल्कुल आएंगे कि क्षों हमें इसमें द्यान रखना है कड़ा पिनियन फिट करते हैं क्योंकि जो भी लोड रोता है इन्हीं पर आके पड़ता है ड्यारेक्ट जो भी हम जटका देते तो वह रोड़ पड़ता है तो इसमें हमें दो-तिन चीज का विश्यान रखना है दूसरा यह ज्यादा टायट नहीं होना जीए इसमें इस तरीखे से पिले नहीं होना चिए प्रावन में कि दूसरी बात ही जे शक्षट 蹼 सकते हो तो उसमें क氣 कोई चेंजब नहींaltet तो इसके लिए आप यहां से सेट कर सकते हो तो यह हमारे कड़ा बिनियन के बारे में जानकरी थी आपको अच्छे लेगत तो इसको ज्यादा ज्यादा लाइक करें कमेंड करें और शेयर करें